नमस्कार आप लोकल एटीन देख रहे हैं देखे लोकसभा चुनाओ के अंतिम चरन में एक जून को पतना के पतना साहिब और पाटली पुत्रा लोकसभा सीट के लिए मद्दान किया जाना है अधिक सधिक मद्दान के लिए ब्यापक तोर पर जागरुकता अभ्यान भी चलाया जा रहा है सहरी छेतरों के अपाटमेंट में मद्दाता मिलन यानि भोटर्स मीट का आयोजन किया जा रहा है जिराद हिकारी सिर्शत कपिल असोक लोगों से भोट डालने की अपील कर रहे हैं उनका कहना है कि रिकॉर्ड संख्या में लोग मद्दान करें ताकि हमारे जिले का आउसत बहतर हो हमारा लोकतंत्र सम्रिद्ध हो पांच साल में आपका पांच मिनट का समय लोकतंत्र की नई दिसा तै करेगा कि मद्दान का प्रयोग जो है पटनावासी जरूर करें आई वोट फॉर शूर क्योंकि यहां पर 37 मोटर्स है अभी अध्यक्ष मोद ऐसे भी आमारी बात भूई इन्होंने कटिवद्धता जताई है मैं पुना एक बार जो है आप सभी लोगों से अपील करूँगा कि निश्चित जो है लोकतंत्र के इस पर में आप पाटिसिपेट करें और इसको मजबूत बनाए बता दे कि जहां दियम नहीं पहुँच रहे हैं उनका संदेश पत्र सौपकर लोगों से मत जरूर डालने की अपील की जा रही है मदाता जागरुकता में जीवी का दीदियां भी एहम भूमी का निभा रही है कम मदान वाले बूथों के पास पदियात्रा निकाली जा रही है डियम ने कहा कि मदान का दिन कर्तब का दिन होता है यह मदाताओं के ससक्तिकरन का दिन है बताते चले कि जिलाधिकारी के निर्देश पर नौक डड़ोर, नो योर बूथ और कास्ट योर भोट अभ्यान चराया जा रहा है नगर निकायों की कच्रा संग्रहन गारियों से गूझ रहे जिंगल्स वोट डालने को प्रिरित कर रहे है वहीं कल्यान बिभाग, ICDS, जीवी का सिक्षा बिभाग समेथ साहयक निर्बाची अधिकारी नगर निगम कर्मी घर घर पहुँच कर लोगों से मद्दान करने की अपील भी करते नजर आ रहे है उन्हें बताया जा रहा है कि उनका बूत कहा है, इपिक नहीं है तो किन बारा बैकल पिक पचान पत्रों के साहरे भोट डाल सकते हैं वहीं लोगों को कोई समस्या है तो वे टॉल फ्री नंबर 1950 पर कॉल कर सकते हैं जिससे हर तरह की साहयता भी ली जा सकती है वोटे देना कभी न भूलिये वोटे देना कभी न भूलिये लोकल एटिन के लिए पत्ना से उदव करस्न के रिपोर्ट